देखिए, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि bijali bil kam kaise Karen। हमारे घर में बिजली आ रही है तो उसको हम कैसे कम करें। बहुत ज़्यादा बिजली का बिल आता है महीने का, अगर 2000 3000 आता है तो हमको कुछ ऐसा करना होगा कि जिससे बिजली का बिल 200-300 महीने का आए। तो इसके लिए आप ध्यान से देखिए कि आपको क्या करना है। देखिए, ये पोल से हमारा दो, एक फेज एक न्यूट्रल वायर आता है, इसको बोलते हैं फेज, इसको बोलते हैं न्यूट्रल। दो वायर आते हैं हमारे हमारे घर में। ये देखिए वहाँ से आएगा, ये हमारे घर में मीटर लगा होता है। ये क्या है? मीटर। मीटर में देखिए दो इनपुट है जो यहाँ पोल से आया है और दो आउटपुट है जो हमारे घर में जाता है। ये हमारे घर का बोर्ड है। क्या है? घर का बोर्ड। ये मीटर है, ये बोर्ड है। तो अब देखिए फेज न्यूट्रल जो आता है तो वो पहले यहाँ से आएगा। यहाँ देखिए एक फेज न्यूट्रल है तो यहाँ जुड़ जाता है हमारा, ठीक इस तरह से आता है। फेज न्यूट्रल जो हमारा पोल से आता है वो यहाँ ऐसे जुड़ जाता है और इसके बाद यहाँ से फेज न्यूट्रल निकल के हमारा बोर्ड में जाता है। अब बोर्ड से हमारे पूरे घर का लाइट चलता है, जितना भी लगा रहेगा। मान लीजिए 1 2 3 4, चार लाइट लगा हमारे घर में। तो अब इस बोर्ड से चारों जब जलेगा तो ये देखिए यहाँ से मीटर इसमें रीडिंग देगा। जितना भी यहाँ बोर्ड से यूज होगा सब मीटर में रीडिंग बताएगा। तो हमको कुछ ऐसा करना है कि मीटर में रीडिंग कम आए, मतलब यहाँ जो है जले उतना ही लेकिन मीटर में रीडिंग कम आए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए सारा सिस्टम यही रहेगा, बोर्ड जो है हमारा यहाँ रहेगा और इसके बाद हम एक बोर्ड और लगाएंगे। इस बोर्ड से हम केवल एक बल्ब जलाएंगे। अब यहाँ जो चार है इसको हटा देंगे हम, इस बोर्ड से केवल क्या करेंगे, एक बल्ब जलाएंगे यहाँ। अब बाकी जो बचा है देखिए यहाँ फेज और न्यूट्रल जो आया, मीटर के पहले हम यहाँ देखिए दो पिन लेंगे और यहाँ घुसाएंगे दोनों वायर में पिन, और पिन में से हम वायर निकालेंगे यहाँ और एक यहाँ, दोनों फेज न्यूट्रल निकालेंगे। मीटर के पहले ही, मीटर की बात करेंगे तो बिजली बिल पे कोई यहाँ से कहीं से करेंगे तो बिजली बिल उतना ही आएगा। मीटर के पहले जो हमारा फेज न्यूट्रल आया वहाँ से दो पिन हम वहाँ लगाएंगे और इसके बाद ऐसे करेंगे। और यहाँ फिर देखिए हम एक और बोर्ड लगाएंगे, पूरे घर की सप्लाई हम यहाँ से चलाएंगे। जब हम इस तरह से सप्लाई पूरे घर की यहाँ से चलाने लगेंगे, यहाँ से केवल एक बल्ब 7 वाट का लगा देंगे तो आपका बिजली का बिल 100 रुपया से 200 रुपया तक आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 100 रुपया बिजली का बिल आएगा। और ये काम कर देंगे तो हमारा बिजली का बिल मीटर में नहीं, क्योंकि यहाँ पहले से ही यहाँ पावर बाहर हो गई है। अब ये जितना इधर से खींचेगा उतना ही इसमें रीडिंग आएगी। तो इस तरह से हम घर के बिजली का जो बिल है वो कम कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना होगा कि ये ऐसी जगह पे हो जहाँ दिखाई ना दे, नहीं तो अगर बिजली के मीटर चेकिंग वाले आएंगे तो आपको पकड़ लेंगे तो आपको जुर्माना हो सकता है, क्योंकि ये मीटर चोरी का हो जाएगा केस। तो इस तरह पिन लगा सकते हैं, पिन को निकाल भी सकते हैं, इससे हम पकड़े नहीं जाएंगे। तो ये काम हम कर सकते हैं। तो इस तरह से हम बिजली का बिल कम करेंगे।